I hope कि आप सब अच्छे होंगे और अच्छे profit आप earn कर रहे होंगे और दोस्तों देखे आज की वीडियो जो होने वाली है इसमें दो शेयर हम बताएंगे और देखे दोनों ही शेयर ऐसे हैं कि situation के हिसाब से अब की यह शेयर है देखे अभी क्या है कि आपने अगर market से पैसा कम आना है तो आपको situation के यह साब से भी कुछ चलना होता है और situation के इसाब से ही आपने अच्छी कंपनिया चोज करनी होती है तो देखिए अभी की जो situation है कोवीड वाली है तो इसमें ऐसे समय मतलब दो ही सेक्टर जादतर चलते हैं जादतर क्या हमेशाद दो ही चलते हैं बस से जादा और कोई सेक्टर चलता नहीं है तो जो दोनों सेक्टर हैं हमारे वो हैं एक आईटी सेक्टर और दूसरा हमारा फार्मा सेक्टर का है तो दोनों ही सेक्टर से हम एक एक शेयर देखने वाले हैं और दोनों ही जो शेयर हम देखेंगे बहुत सांदार होने वाले हैं ब आपने फाइनल से एडवाईजर से सला जरूर ले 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 तो चलिए देख लेते हैं देखिए हमारी जो पहली कंपनी है यह हमें काम काज करते हुए दिखाई देती है फार्मासुटिकल्स में और यह जो है एक पार्ट है एक हजार मिलियन डॉलर का जो आर्टी ग्रूप है उसका और इसका नाम है आर्टी ड्रक्स लिमिटेड जो यह सेर है हमारा आर्टी ड्रक्स लिमिटेड है और आप देखेंगे फार्मासुटिकल्स में काम करती है फार्मा इंग्रेडियन्स में काम करती है इस्पेसिलिटी के केमिकल्स में यह काम हमें करते हुए दिखाई देती है और सो कंट्रियों में देखिए सो से ज्यादा कंट्रियों में हमें यह कंपनी कामकाज करते हुए दीखती है ग्लोबली कंपनी का अगर हम मार्केट कैप देखें तो 4214 करोल का है 455 का करेंट प्राइज है और 112 बिक वल्यू पीश हस्ता है अभी 24.5 का और ROC और ROE देखें तो 20% से हमेशा ओपर बने हुए हैं दोनों ही चोटा सा कंपनी डिविडेंट भी देती है 10 की फेस वैल्यू है तो आपको इसमें स्प्लिट भी देखने को मिल सकता है और देखें जहां कल मार्केट में हर जगा रैडी रैड दिख रहा था वहां इसमें जो है आपको लगवग पौने 2% की तेजी हमें देखने को मिली है बात करें कंपनी के कौंज और प्रोज की तो कौंज देखेंगे तो कोई ज़्यादा बड़ी बात नहीं है और प्रोज में तो देखिए पिछले 5 सालों का CGR देखें तो 21.4 से बड़ा है और आरोई देखें तो 26.1 का आरोई रहा है पिछले 3 सालों में कंपनी के अगर हम सेल्स देखें तो देखिए जहां कभी 800 करोड की 600 करोड की सेल हुआ करती थी वहाँ 24 करोड से ओपर की सेल अब होने वाली है और अगर हम प्रोफिट देखें तो प्रोफिट भी जहां हमें 22 करोड के दिखते थे देखें 22 करोड के कहीं प्रोफिट हुआ करते थे वहां हो गए हैं अब 172 करोड के प्रोफिट तो बहुत सांदार एक ग्रोफ हमें प्रोफिट और सेल्स में देखने को मिली है और अगर देखिए कंपाउंडिंग सेल्स की बात करें तो पिछले 5 सालों से 16 परसेंट से तीन सालों से 52 परसेंट से इस साल थोड़े नेगिटिव में रिटन है 13 परसेंट के सोरी तो 13 परसेंट इस समय गिरा हुआ है सेयर लेकिन अब फिर से जैसी कोबिट की इस्थिथी हमें गंभीर होते हुई दिखाई देगी तो ये सेयर हमें भागते हुए दिखाई देगा और देखे आरोई देखें तो 26% का बना हुआ है कंपनी के पास रिजर्व भी है 942 करोड के लेकिन करजा भी है 529 करोड का और ये करजा बढ़ ही रहा है भी तो थोड़ा सा चिंता का विसे है लेकिन बहुत ज़्यादा बड़ा करजा नहीं है तो ठीक ठाक है मैनेज किया जा सकता है इसको प्रमोटर्स होल्डिंग देखें तो देखेंगे हम के प्रमोटर्स के पास लगबख 60% है और लगबख 2% के आसपास FII के पास है और 37% DII के पास और 35% है पबलिक के पास तो अब देख लेते हैं हम अपना दूसरा इस्टोक और इस्टोक का नाम है LTI Maintree Limited IT सेक्टर से जुड़ी ही कंपनी है करेंट प्राइज है इसका 4,266 रुपे का कल एक हलकी सी ग्राबट 0,5% के हमें देखने को मिली है कंपनी में कंपनी हमें IT में काम काज करते हुए दिखती है और इसका जो बिजनिस है टोटली डिजिटल है डिजिटल सलूशन ये प्रोवाइट कराती है प्लेटफॉम बेस्ट सलूशन ये देती है अपने कलाइन को तो बहुत ही शांदार इसका बिजनिस मॉडल हमें देखने को मिलता है और देखे ये कंपनी जो है पहले LTI अलग थी और माइन्टरी अलग थी ये हमारा मैं 2022 से अभी मरजर हो गई थी और इसका नाम बदल कर अभी दिसंबर में ही LTI माइन्टरी हो गया है और अब जो है ये अपने सेक्टर में पांच वे नंबर की बड़ी कंपनी हो गई है 1,26,204 करोड का मार्केट कैप है 4,266 का इसका करेंट प्राई 524 की बुक वैल्यू है पी हलका सा महंगा है उड़न्चास का है और ROE और ROC देखें तो 30% के आसपास हमेशा बना हुआ है डिविडेंट भी कंपनी देती है देखें IT कंपनी जितनी भी है डिविडेंट तो बहुत अच्छा ही देती है प्रोज और कॉइंज देखें तो देखें कॉइंज में इस्टोक आठ गुना पर ट्रेड कर रहा है अपनी वैली से और 5% प्रोमोटर सोल्डिंग इसमें डिक्रीज हुई है और इसका अगर हम प्रोज देखें तो ओल्मोस्ट डेप्ट फ्री कंपनी है एक गुड क्वाटर इसका एक्सपक्ट हम कर सकते हैं तीन साल का आरोई देखें तो 29% का है और एक हेल्दी डिविडेंट पे आउट 36% का इसने बनाया हुआ है और देखें कुछ पेयर कंपिरेजन अगर देखें तो TCS, Infosync और SCL Technology और Vipro तो ये चार बड़ी कंपनिया हैं जो इससे उपर हैं और फिर ये पांच में नंबर पर आती है अपने सेक्टर में LTI, Mind Tree सेल्स हमें हमेशा बढ़ते हुए दिखाई देंगी जो कभी 4920 करोड की हुआ करती थी वो हो गई हैं अब 17799 करोड की साथ ही साथ अगर प्रोफिट देखें तो 996 करोड के जो हुआ करते थे वो पोज़ गए हैं 2564 करोड के तो हर जगः हमें कमपनी में ग्रोथ ही देखने को मिली है बात करें अगर रिजर्ब की तो 9175 करोड के रिजर्ब हैं और इसके सामने सिरफ 824 करोड के करज़ा है कमपनी के उपबर company का share holding pattern भी अच्छा दिखाई देता है लगबग 79% के आसपास promoters के पास है FII के पास 9% का और DIA के पास 10% से उपर stake है भरत सरकार के पास भी इसका 0.04% है और अगर सिर्फ public के पास देखें तो बचता है सिर्फ और सिर्फ साड़े 11% तो दोस्तो ये दो कंपनिया थी एक IT सेक्टर और एक फार्मा की इन्वेस्ट करना ना करना देखें आपके उपर है आप अपनी रिसर्च जरूर कर लें तभी इन्वेस्ट करें कोई इसमें सलह है नहीं मेरी साइट से आप करना चाते हैं तो अपने फाइनल से एडवाईजर से सलह जरूर ले लें दोस्तो अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लेज लाइक कीजिएगा चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेजिएगा मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में अब तक के लिए नमस्कार जैहिंद जैवाईब